कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का। आइए रुक करते हैं खबर की ओर। राजधानी Lucknow में काव्य सतत साहित्य यात्रा के 8वें स्थापना दिवस के मौके पर शारदेय प्रकाशन की 3 पुस्तक मन अनुरागी, कुकड़ी और शरसया का लोकार्पण किया गया। इस समारोह की अध्यक्षता प्रसिद्ध समाजसेवी मनोरमा लाल ने की। वहीं इस मौके पर शारदेय प्रकाशन की प्रकाशिका निवेदातीश मिश्रा ने तीनों पुस्तकों के बारे में बताते हुए कहा कि पुस्तकें सच और यथार्थ को बयान करती हैं। आपको बता दें कि इस मौके पर एक काव्य गोष्ठी का आयोजन भी किया गया। खबर सुल्तानपुर से है, जहां 7 महीने का मासूम बच्चा जो कि गंभीर बीमारी से ग्रसित है, उसके इलाज के लिए 17 करोड़ रुपए की वैक्सीन की जरूरत है, जिससे अमेरिका से खरीदा जाना है। तो वहीं कई सामाजिक संस्था, फिल्म स्टार सोनू सूद ने सोशल मीडिया पर बच्चे की जान बचाने की मुहिम छेड़ी। बता दें कि पड़ोसी जिले के विधायक ने भी अंशदान देने की बात कही है। साथ ही आला अधिकारियों की मदद से प्रदेश के मुखिया और पीएम से मदद की गुहार लगाई गई है।
करण कॉन्वेंट स्कूल से एज ए प्रिंसिपल मैं अन्मय को लेकर के रोड पे अभियान चला रही हूँ। मैं एक एक रुपये इकट्ठा करना चाहती हूँ जिससे अन्मय को बचाया जा सके। उसको एक बीमारी हुई है जिससे इंजेक्शन लगना है। इंजेक्शन की कीमत है 16 करोड़ रुपए।
मैं ये सब अब अन्मय अपने भाई के लिए कर रही हूँ। वो हमारा भाई और सबका भाई है और सबका बच्चा है। मैं कहना चाहती हूँ सारे दुनिया से, सारे इंसानों से ये कहना चाहती हूँ कि अन्मय के लिए एक एक रुपये, एक एक हज़ार जो उनके पास हो वो उनको दें और उस अन्मय को बचाया जा सके।
औरैया के कोतवाली क्षेत्र जैतपुर गांव में उस समय हड़कंप मच गया जब एक किसान का शव कुएं में संदिग्ध हालत में पड़ा मिला। वहीं घर से लापता किसान का शव मिलने से परिजनों में हड़कंप मच गया है। जानकारी के मुताबिक जैतपुर गांव के रहने वाले किसान अपने मवेशी को इलाज के लिए ब्लॉक क्षेत्र में ले गए थे, लेकिन परिजनों का आरोप है कि इलाज के कराने के बाद वो वापस नहीं लौटे। वहीं ग्रामीणों ने हत्या किए जाने की आशंका जताई है, जिसके बाद शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। फिलहाल मामले की जाँच चल रही है।
डॉक्टर को, वो बकरी को वापस ले आए। बकरी गांव से करीब 1-1.5 किलोमीटर पहले ख़त्म हो गई, उन्होंने वहीं फेंक दिया। उनका भतीजा वहीं नाले पे मिला। भतीजा चला गया, बातचीत होती रही, भतीजा चला गया औरैया, और विजय भाटिया जो यादव थे वो गांव की तरफ चले गए। वहीं कहीं जो है करंट के निशान उनकी शव में आए और फिर जो है किसी ने राजू चौहान के कुएं में उनकी मिट्टी पड़ी मिली।
जैतपुर गांव के रहने वाले विजय सिंह पुत्र सोबरन सिंह, जिनकी उम्र करीब 55 साल है, ये कल दोपहर 3 बजे के आसपास अपनी एक बीमार बकरी का इलाज कराने औरैया गए थे। बकरी रास्ते में ही ख़त्म हो गई, उसको डिस्पोज करने के बाद ये वापस औरैया से चले आए थे। रात में परिजनों ने सूचना दी कि ये करीब 1 बजे रात में कि घर नहीं पहुंचे हैं।
हमारे संवाददाता जाहिद अख्तर जुड़ रहे हैं। जाहिद, एक किसान अपने मवेशी के इलाज के लिए गए थे और लेकिन उनका शव एक कुएं में मिला है, और क्या कुछ जानकारी सामने आ रही है इसको लेकर?
जी नंदिनी, आपको बता दूं कि कल की ये घटना है। कल ये ग्रामीण किसान जो है अपनी बकरी को लेकर इलाज कराने के लिए गया हुआ था। जब वो घर वापस नहीं पहुंचा, घर वालों को काफी खोजबीन की गई। खोजबीन के बाद जब नहीं मिले तो उनको कोतवाली में जाकर उनके तहरीर दी गई, इसमें गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई गई। वहीं सुबह ग्रामीणों ने जब घूमने के लिए निकले, वहां देखा तो एक सब कुएं में पड़ा हुआ पाया गया, जिसकी सूचना ग्रामीणों द्वारा पुलिस व उनके परिजनों को दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने जांच पड़ताल की गई। वही स्थिति का कहना है करंट के कुछ निशान भी आए हुए हैं। उसके अलावा जो भी फॉरेंसिक टीम भी मौके पहुंची और उसके बाद पोस्टमार्टम की जो भी रिपोर्ट आई उसके हिसाब से कार्रवाई की जाएगी।
बहुत बहुत धन्यवाद जाहिद आपका जानकारी देने के लिए। खबर प्रयागराज से है, जहां देश में गणेश उत्सव का घर घर में बड़ी धूमधाम से मनाया जा रहा है। तो वहीं संगम नगरी प्रयागराज में गणेश चतुर्थी पर भगवान गणेश जी की पूजा अर्चना कर पान सुपारी, लड्डू, मोदक आदि का भोग लगाया जा रहा है। देवरिया के बरहज BRDPG college आश्रम के छात्रों ने छात्र संघ चुनाव बहाली को लेकर कॉलेज कैंपस में जमकर नारेबाजी की। वहीं छात्र नारेबाजी करते हुए प्राचार्य गेट के सामने बैठकर प्रदर्शन करने लगे। साथ ही छात्रों ने प्राचार्य को ज्ञापन सौंपकर अपनी मांगों को रखा है।
प्रदर्शन इसलिए हो रहा है क्योंकि विद्यालय में कई सालों से चुनाव नहीं हो रहा है, जिससे कि विभिन्न प्रकार के समस्याओं का समाधान नहीं हो पा रहा है। विद्यालय परिसर में जो भी छात्र छात्राएं हैं उनको काफ़ी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ रहा है। छात्र संघ एक बच्चों के जरिए मतलब ये आगे बढ़ने की एक सीढ़ी होती है, जिससे कि अगर विद्यालय में अगर छात्र संघ का बहाली नहीं हुआ तो हम लोग उग्र आंदोलन के हम बाध्य होंगे।
आंदोलन हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि छात्र संघ चुनाव को बहाल किया जाए। और जब भी छात्र संघ चुनाव नहीं होता है और जब भी एक नया छात्र नेता, एक न्यू तरुण जिसको कहा जाता है, जब भी एक नए नेता को मौका नहीं मिलता है, तब वो लड़का और वो नेता, वो छात्र नेता किसी विधायक के साथ जाके भीड़ इकट्ठा करने का काम शुरू करते हैं, उनके लिए चापलूसी करने का काम शुरू करते हैं। तब वो राजनीति को इस्टेब्लिशमेंट के पक्ष में लेके चले जाते हैं, न कि वो राजनीति विकास की तरफ जाती है। तो हमारी ये छात्र संघ का चुनाव सिर्फ विद्यालय के लिए ही नहीं, छात्र के लिए ही नहीं, बल्कि इस देश की लोकतांत्रिक रक्षा के लिए भी और हमारे समाज को एक बेहतर और स्वच्छ छवि का, सुथरा छवि का एक नेता मिल सके, हमारी मांग इस चीज़ के लिए है।
हम लोग की मांगे हैं कि छात्र संघ बहाल किया जाए, क्योंकि छात्र संघ राजनीति की प्रथम पाठशाला होती है। छात्र संघ बहाल कराने से हमारे कॉलेज पे चुनाव हो, छात्रों की समस्याओं का निवारण हो। अगर छात्र संघ चुनाव नहीं होता है तो हम लोग सभी छात्र मिलकर उग्र आंदोलन के बाध्य होंगे।
खबर लखीमपुर से है, जहां भाजपा विधायक की मौत पर उनके ड्राइवर का बयान जारी हुआ है। बता दें कि ड्राइवर ने कहा है कि विधायक ने मंदिर कॉरिडोर वाली फाइल की मांगी और सिंधौली पहुंचकर गाड़ी रुकवाकर पिछली सीट पर लेट गए, बोले मुझे अस्पताल ले चलो। वहीं ड्राइवर उन्हें हिंद अस्पताल ले जा रहे थे, उन्हें मृत घोषित कर दिया गया।
घर से ठीक ठाक निकले थे तो सिधौली के आगे बढ़े तो हम लोग ने तो विधायक जी ने कहा गाड़ी रोको, कुछ तबीयत खराब हो रही है हमारी। फिर आगे? फिर गाड़ी रोका तो विधायक जी ने उतर लिए, थोड़ा पीछे बैठ गए सीट पे। कहा यहाँ अस्पताल कहीं नज़दीक है, वहाँ हमको ले चलो, कुछ तबीयत गड़बड़ हो रही। तो हम लोग आगे बढ़ा तो देखा हिंद मेडिकल कॉलेज दिखाई पड़ा, तो वहाँ लेके गए। इमरजेंसी वार्ड में जब एडमिट कराया, डॉक्टरों ने उनको घोषित कर दिया कि।
बदायूं के विकासखंड जगत क्षेत्र की ग्राम पंचायत हसनपुर में उच्च प्राथमिक माध्यमिक विद्यालय में, जिसका निर्माण 2005 में हुआ था। दरअसल उच्च प्राथमिक माध्यमिक विद्यालय में कोई भी सफाई कर्मी नियुक्त नहीं है, जिसके चलते विद्यालय में प्रधानाध्यापक रवि श्याम और उनके सहायक अध्यापक को स्कूल में झाड़ू लगाना पड़ता है।
समय पर मैंने पंचायत सचिव और अध्यक्ष और बीडीओ साहब को अवगत कराया कि हमारे विद्यालय में कायाकल्प सौंदर्य कराया जाए। बाउंड्री नहीं है, बाउंड्री व्यवस्था नहीं हुई है, बाउंड्री रहित विद्यालय है और हम अपने प्रयास से जितना बच्चों के लिए विद्यालय के लिए कर सकते हैं वो हमारा विद्यालय व्यवस्था neat and green and plantation का कार्य लगातार हमारा रहता है और अच्छे वृक्ष पौधे हमारे लगे हैं, बच्चे नियमित आते हैं, बच्चे ड्रेस में आते हैं, समय से हमारा विद्यालय खुलता है और बच्चे अच्छा अध्यापन कार्य करते हैं और बाकी व्यवस्थाएं हम अपने सहयोगी के साथ संपन्न कराने की पूरी कोशिश करते हैं।
खबर गाजीपुर से है, जहां बाहुबली विधायक ब्रजेश सिंह की एमपी एमएलए कोर्ट में पेशी हुई। बता दें कि उन पर उसरी चट्टी कांड में 3 लोगों की हत्या और उसरी चट्टी हत्याकांड में दोषी करार हैं। वहीं कोर्ट में आज उनकी पेशी थी, जहां पूरे मामले के गवाह की जिरह के बाद अगली तारीख 13 सितंबर तय की गई है।
आज एक रमेश नाम के गवाह की उनके केस में गवाही हुई है और उसमें उनके अधिवक्ता जो थे बाबू देवेंद्र प्रताप सिंह, उन्होंने जीरह किया है, क्रॉस एग्जामिनेशन किया है। अगली तारीख पड़ी है, कंटिन्यू हो गया है। अब इसमें 13/9 की तारीख पड़ी है।
अलीगढ़ के घासीपुर इलाके में जहां हर रोज कई तरह की घटना हो रही है, वहीं पुलिस भी असामाजिक तत्वों को लेकर पूरे तरीके से हाई अलर्ट मोड पर नजर आ रही है, जिसके चलते पुलिस ने माहौल खराब करने वालों पर कार्यवाही के निर्देश दिए हैं। वहीं जब अब सामाजिक तत्वों ने माहौल खराब करने का प्रयास किया तो उसका विरोध करने पर दबंगों ने मारपीट शुरू कर दी, जिसके बाद पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।
आज दिनांक 6 सितंबर को अलीगढ़ देहात के थाना मडराक में सूचना प्राप्त हुई कि एक व्यक्ति ने धार्मिक स्थल पर जाके आपत्तिजनक व्यवहार करते हुए आसपास खड़े एक लड़के के साथ मारपीट की है। आरोपित व्यक्ति को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। प्राप्त तहरीर पर मडराक थाने में मुकदमा पंजीकृत कराया जा रहा है। आगे की विधिक कार्रवाई प्रचलित है। मौके पर पूर्णतः शांति व्यवस्था कायम है।
खबर अलीगढ़ से है, जहां लंपी बीमारी का प्रकोप 126 गांव तक पहुंच गया है। वहीं इस बीमारी से 4000 से अधिक प्रभावित 84,000 से अधिक पशुओं को संदिग्ध श्रेणी में रखा गया है। डॉक्टरों की टीम ने अब तक 30,000 पशुओं का वैक्सीनेशन कर चुकी है। तो वहीं चिकित्सा अधिकारी ने बताया, लंपी स्किन डिजीज बीमारी है जो मवेशियों में मच्छर मक्खी से एक दूसरे में फैलती है, जिसमें पशु ये लक्षण दिखे तो उसको सरकारी पशु चिकित्सालय में उपचार कराया जाना चाहिए।
इस समय करीब 17 तारीख से हमारे जनपद में इसका पता चला हमें 17 अगस्त को, और ये हमारे सबसे पहले टप्पल ब्लॉक और दूसरा खैर ब्लॉक चंडौली, तीनों में हमने देखा सबसे पहले। तो वहाँ जैसे पता लगा तो हमने तुरंत टीम लगाई और उनका इलाज शुरू कराया, क्योंकि जब हमारा वैक्सीन लंपी हो गया है गाय या बैल में तो वैक्सीन नहीं लगा सकते, उनको खाली दवाइयों से ट्रीटमेंट हम किया। तो उसके बाद हमने पूरे जनपद में हाई अलर्ट हो गया और प्रदेश में ही हाई अलर्ट है इस समय।
फिलहाल के लिए उत्तर प्रदेश की खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार। हॉलीवुड से लेकर बॉलीवुड तक, एक्टर से लेकर सिंगर तक, फिल्म जगत की हर चटपटी खबरों से आपको कराएंगे रूबरू। पहले पर्दे की अंदरूनी बातों पर होगी गॉसिप। देखिए बॉलीवुड मसाला सिर्फ prime TV पर।
4 बजे करेंगे चार बड़ी खबर पर बात, पहुंचाएंगे सरकार तक जनता की आवाज।